Hey everyone, Saksham here back again with another video और आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे mern के बारे में। सो, एक्चुअली में mern की भागदौड़ चालू कैसे हुई इसके बारे में अगर हम बात करें तो बहुत टाइम पहले फेसबुक के कॉन्फ्रेंस में एक बार मार्क जुकरबर्ग ने कहा था कि हम मोस्टली आजकल फुल स्टैक डेवलपर्स को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं। अब क्या होता है फुल स्टैक developer एक्चुअली में होता ही है जो फ्रंट एंड भी देख ले और बैक एंड भी देख ले। इससे क्या होता है कंपनी का बहुत ज़्यादा कॉस्ट कटिंग होता है। तो जैसे ये बात अनाउंस हुई वैसे ही mern का एक बहुत अच्छा स्टैक बन के आया। एक्चुअली स्टैक का मतलब होता है बहुत सारी टेक्नोलॉजीज का मिक्सचर। तो उस टाइम पे आया mern। तो mern एक ऐसा स्टैक है जिसके अंदर हम फ्रंट एंड भी डेवलप कर लेते हैं इजीली और बैक एंड भी डेवलप कर लेते हैं। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज भी एक ही रहती है, जावास्क्रिप्ट, यानी डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं सीखनी पड़ती हमें। तो कैसे बनते हैं mern stack developer, क्या क्या आपको सीखना पड़ेगा इसके लिए और होती कौन कौन सी टेक्नोलॉजीज है इसके अंदर, इन सारी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। But first let's roll the intro. Okay, so अगर हम बात करें mern के बारे में तो mern देखो M E R N, तो M here stands for MongoDB, E stands for Express.js, R stands for React and N stands for Node.js। तो अब ये बहुत सारी टेक्नोलॉजीज बन के ऐसे सपोर्ट करती है एक दूसरे को, तो जिससे बहुत ज़्यादा फायदा होता है क्योंकि अगर एक ही प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होगी उस, उसी पे ही आप फ्रंट एंड लिख रहे हो, उसी पे ही आप बैक एंड लिख रहे हो, तो ये तो ऑफकोर्स सी बात है कि एप्लीकेशन बहुत तेज़ बनेगी और काफ़ी अच्छे से सपोर्ट करेगी, बार बार ब्रेक नहीं होगी, कंपेटेबिलिटी इशूज़ नहीं आएंगे। अगर हम सबसे पहली टेक्नोलॉजी की बात करें जो कि mern के अंदर आती है, that is MongoDB। तो MongoDB एक डेटाबेस है एक्चुअली में। सो MongoDB actually में निकल के आया था ह्यूमंगस से। तो ह्यूमंगस का मतलब होता है बहुत सारी चीज़ रखने की कैपेबिलिटी, उसी से ही मोंगो निकल के आया। तो MongoDB actually में एक ऐसा डेटाबेस है जिसमें आप बहुत सारा डेटा रख सकते हो। रीज़न उसके ये है कि देखो आजकल क्लाउड टेक्नोलॉजी का ज़माना है। क्लाउड टेक्नोलॉजी के अंदर क्या होता है, बहुत सारे वर्चुअलाइजेशन होते हैं जिससे आपकी बैंडविड्थ लिमिट रीच नहीं होती और बहुत स्पीड अप रहती है चीज़ें एंड कैपेसिटी इतनी ज़्यादा आपकी रीच नहीं होती ईजिली। वही चीज़ करता है MongoDB के अंदर। अगर एक कोई सर्वर है तो इसके अंदर वर्चुअलाइजेशन इतनी अच्छे से सपोर्ट करवाया गया है कि बहुत सारी चीज़ें बढ़ती जाती है, यानी आपका कभी भी सर्वर भर ही नहीं सकता है। आप बहुत सारी वर्चुअलाइजेशन कर दो और बहुत सारा आपका डेटाबेस बढ़ता जाएगा, कितना भी डेटा है उसमें वो डेटा कभी फुल ही नहीं होएगा। तो ये बहुत अच्छा पॉइंट है, हमें MongoDB की यूज़ करना चाहिए। और डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें ये हैं कि अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो अगर हम देखते हैं कि इसके अंदर स्केमेटिक स्ट्रक्चर नहीं है, तो इसमें क्या होता है एक्चुअली में, जैसे अगर हम देखें शॉपिंग कार्ट अगर हम ले लेते हैं तो उसमें एक यूज़र होगा और उसके अंदर एक शॉपिंग प्लेस करने का एक टेबल होगा। तो अगर इनको हम डेटाबेस के अंदर लिखते हैं अगर पहले टाइम पे अगर MySQL के अकॉर्डिंग, तो एक तो रो होगी हमारी यूज़र की जो हमारा डेटा प्लेस कर रहा है, एक हमारी रो होगी उस ऑर्डर की जो प्लेस हो रहा है वहाँ पे, और फिर उसके अंदर अगर हमें कोई चेंजेस चाहिए या एडिट्स चाहिए बाद में तो हमें फिर से दोबारा डेटाबेस लिखना पड़ेगा। मोंगो के अंदर क्या होता है कि अगर आपने थोड़ा सा जेसन पढ़ा हो तो जेसन कितना ईजी फॉर्मेट होता है उसका।
तो इसमें क्या होता है कि जेसन नहीं बीसन, जो कि एक बाइनरी फॉर्मेट होता है जेसन का, वैसे ही कर्ली ब्रेसेस में लिखा जाता है और एज अ फंक्शन उसको कॉल करा दिया जाता है बहुत ईजिली। तो इसमें कोई रोज और टेबल्स का इतना ज़्यादा इशू नहीं आता है। तो ये एक और रीज़न है कि स्केलेबिलिटी बहुत अच्छी है, चेंजेस बहुत ईजिली कर सकते हैं हम इसके अंदर, एडिट्स करने में हमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती है इसके अंदर, परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर होके आती है, चीज़ें स्पीड अप होके आती है और इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं रहता। तो ये तो बात रही मोंगो की। अगर हम नेक्स्ट मूव करें तो that is E. E stands for express dot J S. तो Express.js कुछ नहीं है, बस ये एक फ्रेमवर्क है जो कि सर्वर साइड। अब देखो फ्रेमवर्क एक्चुअली में क्यों काम आता है, अगर कोई भी चीज़ हमें आसान बनानी है तो उसके लिए हम एक फ्रेमवर्क यूज़ करते हैं। जैसे वर्डप्रेस है, वो एक पी एच पी और अपनी फ्रंट एंड टेक्नोलॉजीज़ का कॉम्बिनेशन है जो आपके लिए चीज़ें आसान बना देता है। वैसे ये भी एक फ्रेमवर्क है जो क्या करता है, सर्वर साइड की चीज़ें अगर हमें लिखनी है तो ये चीज़ें वो बहुत ज़्यादा आसान बना देता है। अगर हम एंड वाली टेक्नोलॉजी की बात करें, Node which is a server side language, तो वो क्या करता है कि अगर हम node लिखने बैठते हैं वो थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। अगर हम उसे आसान बनाना है तो हम उसे Express.js की फ्रेमवर्क की हेल्प से हम लोग लिख लेते हैं। अगर Express.js के बारे में ये देखें कि और कौन सी कंपनीज यूज़ ले रही है, तो माई स्पेस अभी तक Express.js यूज़ ले रही है, पेपाल भी Express.js यूज़ ले रही है अभी तक। और इसकी एक और अच्छी चीज़ है कि इसकी बहुत सारे प्लगइन्स अवेलेबल हैं मार्केट में, ए पी आईज़ बहुत अच्छे से अवेलेबल है, तो बस ए पी आई कॉल करा के हम काफ़ी चीज़ें इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है Express.js के बारे में। नेक्स्ट अगर बात करें हम mern के अंदर, तो ई के बाद आता है R which stands for React J S. तो React J S हमने देखा है कि काफ़ी फेमस है आजकल। मैं आपको बताना चाहूँगा React J S हम लोग यूजुअली फ्रंट एंड के लिए यूज़ लेते हैं। उसका रीज़न ये है कि React J S famous इसलिए हो रहा है क्योंकि उसमें डॉम बेस्ड लोडिंग है। तो जैसे अगर देखें कि अगर हमें कोई कंपोनेंट लोड कराना है तो उसके लिए पूरा पेज रीलोड नहीं होगा, बस वो कंपोनेंट लोड हो जाएगा which is because of DOM. तो DOM is actually a document object model और ये बहुत अच्छे से इसलिए लोड अप हो जाता है क्योंकि इसका एक एमवीसी मॉडल होता है, that is a model view controller, जिसमें क्या होता है कि जो आपका फ्रंट एंड है वो बैक एंड से तुरंत वेरीफाई करता रहता है। देखो जैसे एंगुलर होता है उसमें एक डर्टी लूप चलता रहता है, वैसे इसमें तुरंत हैंड टू हैंड वेरीफाई होता है कि कौन सा डॉक्यूमेंट है जो हमें नेक्स्ट अब लोड कराना है बटन क्लिक के बाद एज ए कॉम्पोनेंट। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है फ्रंट एंड के बारे में, तो फ्रंट एंड इससे काफ़ी तेज़ हो जाता है। अगर बात करें हम डिज़ाइनिंग की तो उसमें भी काफ़ी टॉप नॉच रहता है। तो इसके अंदर हम अगर देख लेते हैं फ्रंट एंड का जितने भी सोल्यूशन है तो वो हम बहुत ईजिली React से लेकर के आ जाते हैं। React की अगर हम गिटहब पे भी देखें तो काफ़ी अच्छी रेपुटेशन है। इसका रीज़न समवेयर ये भी है क्योंकि React एक्चुअली में फेसबुक ने निकाला था और बेसिकली वैसे तो खुद के यूज़ के लिए निकाला था फेसबुक ने। जैसे आप देखते हैं टाइमलाइन है, उसको अगर हम क्लिक करते हैं तो दोबारा से पूरा पेज रीलोड नहीं होता, वो कंपोनेंट बस लोड हो जाता है। इस चीज़ के चक्कर में फेसबुक ने React निकाला था, बट अब वाइडली अवेलेबल है किसी के लिए भी React यूज़ करने के लिए, तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ थी जो फेसबुक ने निकाली थी।
अगर लास्ट हम बात करें node की, तो node एक्चुअली कुछ नहीं है, node एक्चुअली एक मीडियम है फ्रंट एंड को सर्वर साइड से कम्युनिकेट कराने के लिए। अगर हम पुराने टाइम के हिसाब से बात करें तो जैसे पीएचपी होता है जो कि फ्रंट एंड को माई से कम्युनिकेट कराता है, वैसे ही इधर node होता है जो कि एक सर्वर साइड लैंग्वेज है जो कि आपके बैक एंड को फ्रंट एंड से कम्युनिकेट कराती है। node की एक और बात अच्छी होती है कि अगर आप कोई भी लिनक्स बेस्ड सिस्टम ले सकते हैं होस्टिंग के लिए, विंडोज़ या कुछ भी लो, ये क्रॉस प्लेटफॉर्म अप्रोच रखती है node, तो ये भी एक बहुत अच्छी बात है node के बारे में। तो ये सारी कॉम्बिनेशन, ये जितना भी स्टैक बना हुआ है, ये जावास्क्रिप्ट की हेल्प से बना हुआ है। अब ये अच्छा कैसे है? क्योंकि जावास्क्रिप्ट एक सिंगल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो यहाँ पे यूज़ हो रही है हर जगह पे। अगर वो फ्रेमवर्क भी है, जैसे एक्सप्रेस फ्रेमवर्क है, वो भी जावास्क्रिप्ट के अंदर ही बना हुआ है, React भी जावास्क्रिप्ट के अंदर बना हुआ है, node पे भी जावास्क्रिप्ट यूज़ हो रहा है। तो ये सिंगल प्रोग्रामिंग यूज़ हो रही है हर टेक्नोलॉजी की वजह से, जिसकी वजह से जो भी एप्लीकेशन आप डेवलप करते हो mern की वजह से वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट होती है। और सेकेंडली आपको ज़्यादा सीखना नहीं पड़ता, यानी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखी, उसी से आपको फ्रंट एंड भी आ गया, उसी से आपको बैक एंड भी आ गया। तो ये एक रीज़न है mern आजकल काफ़ी अच्छे से चल रहा है। साथ में मीन भी पहले अच्छे से चलता था जिसमें हम लोग एंगुलर यूज़ लेते थे। हाँ, एंगुलर अच्छा है बट आजकल काफ़ी आउटडेटेड होते जा रहा है मार्केट से। बहुत सारी कंपनीज आज भी मीन टेक्नोलॉजी पे चल रही है, जिसमें डिफरेंस इतना सा है कि A here stands for Angular जो कि मीन हो जाता है। अगर ए को हम रिप्लेस कर दें React से तो यहाँ पे R here stands for React JS। तो बस इतना सा डिफरेंस है मीन और mern में। तो आज के टाइम पे लोग mern ज़्यादा पसंद करते हैं सीखना। तो ये थी एक फुल गाइडेंस कि कैसे आप पूरा mern सीख के एक फ्रंट एंड और back end full stack developer बन सकते हैं। But that's it for today's video. See you soon again tomorrow with another informative video.